2021 का बंगाल चुनाव अब तक के हुए चुनावों में सबसे ज्यादा दिल्चस्प है और ये देश की राजनीती में काफी ज्यादा एहमियत भी रखता है बीजेपी ने इस चुनाव में अपनी पूरी ताकत जोग दी है परदानमंत्री से लेकर अलग अलग राजियों के मुख्यमंत्रियों ने यहाँ पर कई जन सभाएं की है टीमसी भी इस चुनाव में किसी तरह की कोई कसर छोड़ना नहीं चाहती है नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बंगाल चुनाव के बारे में कौन गौन सी पार्टीयां चुनावी मैदानों में हैं और आखिरकार किस पार्टी की जीत होगी और पनला किस की तरफ जुकता हुआ नजर आ रहा है हम अपने इस खास वीडियो में इन तमाम चीजों को लेकर बात करेंगे लेकिन पहले बात करते हैं वोटिंग परसंटेज के बारे में लगभग 84.3% वोटिंग हुई दूसरे चरण में 86% और तीसरे चरण में लगभग 85% वोटिंग हो चुकी है लेकिन हमें कुछ और फैक्ट के बारे में जानना भी बेहत जरूरी है बात करें चुनाव को लेकर बीजेपी की रणिती के बारे में तो इस चुनाव में भी बीजेपी अपने रास्टरवाद और हिंदुत्व के मुद्दे के जरिये दुरूवी करण करने की कोशिश कर रही है इसे लेकर दूसरे राजनीतिक दल और खुद ममता बैनर जी भी गंबीरता से जनता के सामने इस मुद्दे को उठा चुकी है कभी टीमसी में अच्छा ओदा रखने वाले बंगाल के पूर्व मंतरी शुबेंदु अधिकारी ने नंदी ग्राम में ममता के खिलाव जो कैंपेंच चलाया वो पूरी तरह से सामपरदाइकता से प्रेरित था ना केवल शुबेंदु बलकि उनके पिता शिशिर अधिकारी और भाई दिवेंदु अधिकारी जो अभी भी ममता बैनर जी की त्रिणमूल कॉंग्रेस से लोकसभा सांसत हैं उन्होंने भी उसी सामपरदाइक लाइन पर नंदी ग्राम में ममता के खिलाव प्रचार किया चुनाव प्रचार के दोरान शुबेंदु अधिकारी ने ममता बैनर जी को बेगम, फूफी और खाला कहकर पुकारा और कहा कि ममता का शासन बंगाल को मिनी पाकिस्तान बना देगा शुबेंदु ने इनी इलपसंख्यक लोगों का सपोर्ट लेकर चुनाव जीता था लेकिन आज उनी वोटर्स को वो आउटसाइडर कह रहे हैं हरानी की बात ये है कि 2016 के विधान सबा चुनाव में ममता ने उन्हें मुस्लिम बहुल जिले मुर्शीदाबाद में एक एक काम की जिम्मेदारी दी थी ये एक ऐसा काम था जिसमें टीमसी को मुस्लिम मदाताओं को कॉंग्रेस से दूर करके अपनी पार्टी में शामिल करना था नंदी ग्राम में कुल 350 मदान के इंदरों के साथ दो प्रशासिनिक ब्लॉग है 2011 की जनगर्णा के अनुसार नंदी ग्राम के ब्लॉग एक में मुसलमानों का हिस्सा 35 फीसदी है और ब्लॉग 2 में 12 फीसदी वैसे नंदिग राम में दोनों ही पार्टियों के हिंदू वोटर्स को जैश्री राम का नारा लगाने में कोई अतराज नहीं है लेकिन मुसलिम वोटर्स को लगता है कि अगर भारती जनता पार्टी जीत गई तो उनसे जबरन जैश्री राम कहलवाया जाएगा यही वज़ा है कि ऐसे भी कई वोटर्स हैं जिनोंने कभी TMC को वोट नहीं किया लेकिन इस बार BJP को रोकने के लिए TMC की तरफ जा रही है जहां बांगला कविताओं और साहित्यों के जरिये एकता का संदेश दिया जाता है वहीं ऐसा पहली बार हो रहा है जब बंगाल सांबरदाइक धुरूवी करन पर आधारित चुनाब देख रहा है वहीं वामबंधी समर्तकों का BJP में शामिल होना भी इस चुनाब को काफी ज्यादा दिल्चस बना रहा है अगर हम स्थानी मद्दाताओं की मानें तो उनके मताबिक 2011 के बाद से लेफ्ट के पास कोई नेत्रित्व नहीं है और ये वो लोग हैं जो TMC को बिल्कुल पसंद नहीं करते यहीं वज़य है कि ये सारे के सारे समर्तक BJP की तरफ शिफ्ट हो रही है इन दिनों एक नारा काफी ज़्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है वो है पहले वाम अब राम BJP ने इस चुनाव में बेरोजगारी, ब्रस्टाचार और कई इलाकों में गुंडागर्दी का मुद्दा मुख्य रूप से उठाया है BJP का दावा है कि इस चुनाव में TMC के खिलाब स्पस्ट रूप से एंटी इंकमेंसी नजर आ रही है 2006 में लेफ्ट फरंट का वोट शेयर 50% था और 2011 में यही वोट शेयर 40% हो गया इसके बाद 2016 में यह वोट शेयर 26% ही रह गया अगर बात करें BJP की तो 2016 में BJP की लगभग ना के बराबर कुल 3 सीटे थी लेकिन उनका वोट शेयर 10 पी सदी तक पहुँच गया था लेफ्ट फरंट को जन्ता ने कितनी बुरी तरह नकारा था इस बात का अंदाज़ा आप यहीं से लगा सकते हैं कि साल 2004 में लोगसभा चुनावों में लेफ्ट की 35 सीटे आई थी लेकिन साल 2019 में लेफ्ट को एक भी सीट नहीं मिली थी वहीं BJP को 2019 के लोगसभा चुनावों में जबरदस्ट जीत हांसिल हुई थी राजनीतिक विशलेशकू का मानना था कि लेफ्ट का 22 परसेंट वोट शेयर BJP के खाते में ट्रांसफर हो गया और TMC का दावा था कि इस दौरान उनका वोट शेयर 1 परसेंट भी कम नहीं हुआ जहां 2004 के लोगसभा चुनावों में बंगाल में BJP को एक भी सीट हांसिल नहीं हुई थी वहीं 2019 के लोगसभा चुनावों में BJP को मिली 18 सीटे वोट शेयर था 40 परसेंट से भी जादा ये नतीज़े आते ही ये बात साफ हो गई थी कि अगले चुनावों में TMC के सामने बंगाल में अगला विरोधी BJP ही होगा एक दिल्चस मांकरा ये भी है कि 2019 में हुए लोगसभा चुनावों में अगर जीती हुई सीटों का विशलेशन किया जाए तो TMC विधानसभा सीटों के लिहाज से 162 सीटों पर आगे थी और BJP 121 सीटों पर ये जो आकड़े अभी आपने देखें ये बताते हैं और निगम चुनाव इन तीनों चुनावों के हिसाब से अलग-अलग समय पर ये वोटर्स स्विंग और फ्लोट कर सकते हैं 2019 के लोगसभा चुनावों में BJP का जोरदार प्रदर्शन ये बताता है कि लेफ्ट समर्थक वोटर्स ने TMC के खिलाफ या फिर उनके विरोध में BJP के पक्ष में वोट किया इतना ही नहीं लेफ्ट निताओं का एक बड़ा तबका जो चुनावी महीने में या उससे कुछ समय पहले BJP में शामिल हुआ उन्हें BJP ने कई महतवपूर सीटों पर चुनाव मैदान में उतारा जैसे शंकर घोष जो कभी दिगज लेफ्ट निता अशोग भटाचारया का दाहिना हाथ माने जाते थे शंकर घोष लेफ्ट विंग की दो यूथ विंग SFI और DYFY के डिस्टिक सेकेटरी रही है इसके अलावा सिलिगुडी म्यूनिसिपल कॉर्परेशन में भी कई महतवपूर पदो पर रही है और CPIM की दारजिलिंग डिस्टिक कमिटी में भी एहम जिम्मेदारी सम्हाल चुके है ये सब बताना जरूरी इसलिए था क्योंकि बीजेपी ने शंकर घोश को ही अशोक भटाचार्या के खिलाब सिलिगुडी सीट से टिकट दिया है लेफ्ट के काउंसलर रहे रिंकू नौशकोर ने भी बीजेपी जॉइन की और जादपूर सीट से चुनावी मैदान में है इनके अलावा CPIM की पूर्व सदस्य तापोशी मोंडॉल ने 2020 में बीजेपी जॉइन की और अब हलदिया सीट से चुनाव भी लड़ा है राजनीतिक जानकारों को ये लगता है कि आइडिलोजिकल पॉलिटिक्स से कम्यूनल पॉलिटिक्स का जो बदलाव इस चुनाव में नजरा रहा है वो बेहत शर्मनाक है और विकास शील राजनीति के लिए अच्छी स्थिति नहीं है बीजेपी ने टीमसी पर तीन पॉइंट्स में निशाना साधा है माइनॉलिटी, तुष्टी करण और लोकल लेवल पर पैसों का एक्स्टॉर्शन इसके अलावा बीजेपी ने कहा है कि बंगाल में डबल इंजन सरकार आएगी जिससे केंद्र और राजे में अच्छा कॉडिनेशन होगा और इससे राजे का विकास भी होगा जब बीजेपी टीमसी पर भस्टाचार के आरोप लगाती है तो हमें नारदा स्टिंग उपरेशन भी याद आता है लेकिन दुख की बात यह है कि स्टिंग उपरेशन में रिश्वत लेते हुए नजरा रहे लोग अब बीजेपी में सीनियर पदो पर बैट चुके हैं जैसे मुकुल रॉय, शुबेंदू अधिकारी, शंकुदेव पांडा, शोवन चैटर जी वगएरा वगएरा हलाकि शोवन चैटर जी ने टिगट बिटवारे के बाद पार्टी से रिजाइन दे दिया है इसके अलावा रोज वैली फाइनेंशिल स्कैम में बीजेपी के सांसद लॉकेट चैटरजी, रूपा गांगुली और बाबुल सुप्रियों के नाम भी मीडिया में चर्चाओं में थे लेकिन सीबी आई और एडी ने इस जाच को आगे ही नहीं बढ़ाया बीजेपी ने फिर एक बार टीमसी पर कोल स्कैम को लेकर हमला बोला है जबकि इस बारे में सीबी आई पहले ही अभिशेग बैनर जी और उनकी पतनी के अलावा उनके रिष्टेदारों से भी पूछताच कर चुकी है इसी मामले में एडी ने पस्चिम बंगाल के एक पुलिस अधिकारी अशोक मिशरा को इलेक्शन से ठीक पहले गिरफतार भी कर लिया है बीजेपी ने आरोप लगाया कि अभिशेग बैनर जी को कोल स्मगलिंग से 900 करोड रुपए मिले हैं इस आरोप के जवाब में अभिशेग बैनर जी ने एक ट्वीट किया इस ट्वीट में लिखा है सारी की सारी कोईला संपदा सीधे सीधे केंदर सरकार के अंतरगत आती है अगर बीजेपी को लगता है कि टीमसी के निताओं ने कोल माफियाओं से पैसा लिया है तो सभी कलपिट्स के खिलाफ कारवाई क्यों नहीं करती ही जो रास्टिय संपदा की रक्षा करने में फैल हुए उन्हें कौन रोकता है कारवाई करने से ये बहुत हैरान करने वाला है कि बीजेपी कहती है कि कोल मिनिस्ट्री और होम मिनिस्ट्री के अधिकारी अपने बॉसिस का ओर्डर लेने के बजाए टी-े-म-सी का ओर्डर फॉलो कर रहे हैं करी राजनितिक पार्टियों का ये आरोप है कि केंज सरकार, E.D., C.B.I., N.I.A. और इंकम टेक्स जैसी केंद्री एजनसियों का इस्तेमाल गलत तरीके से अपनी विरोधी पार्टियों के खिलाफ कर रही हैं जिससे कि ये तमाम विरोधी पार्टियों कमजोर होती जा रही है इसी से जुड़ा एक उधारन हमारे पास है दरसल बारा साल एक पुराने केस को उठाया गया ये केस था साउथ बंगाल के एक बड़े नेता छटरदर महतों के खिलाफ इस केस में बकायदा N.I.A. ने छटरदर महतों को गिरफतार कर लिया जब इस बारे में ग्रिहमंत्री अमिच शाह से सवाल पूछा गया एक प्रेस कॉंफरेंस के दोरान तो उन्होंने सवाल का जवाब तो नहीं दिया बलकि इस सवाल को टाल दिया अब सवाल ये उठता है कि आखिरकार 12 साल पुराने केस में एक नेता को गिरफतार करने की क्या ज़रूरत थी पॉलिटिकल मोटिव बिल्कुल साफ है ये बाब भी साफ है कि इस बार बीजेपी इस चुनाव को जीदने के लिए अपनी पूरी ताकत जोंक रही है तभी तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद अब तक करीब 9 रेलियों को संबोधित किया है इनके अलावा देश के ग्रेह मंतरी अमित्चाह ने मार्ज के महीने में ही करीब 14 रैलियों को संबोधित किया इनके अलावा बीजेपी के रास्त्री अध्यक्ष जेपी नडड़ा ने भी मार्ज के महीने में 7 रैलियों को संबोधित किया है इतना ही नहीं बीजेपी ने अपने 40 सांसदों को जिनमें कई सारे केंद्रिय मंत्री भी शामिल हैं इनके अलावा अलग-अलग राजियों के आठ मुख्य मंत्रियों को पस्टि मंगाल में तैनात किया हुआ है वहीं टीमसी ने बीजेपी के सेंटर लीडर्शिप को ही टूरिस्ट गैंग बता दिया है और कहा है कि ये बाहरी लोग बंगाली रास्टरिवाद का मुद्दा उठा रहे हैं टीमसी के पोल स्टैटेजिस्स प्रशान्त किशोर ने पहले भी ये बात कही थी अब देखना ये होगा कि इस बार बंगाल में आशोल पोरिवोर तो नाता है या फिर घौरेर में यानि घर की बेटी तीसरी बार सब्ता में काबिस होगी आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में लिक कर जरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करिए वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगले वीडियो में एक नए सब्जेक्ट के साथ हमें एक बार आपके सामने फिर हाजिर होंगे तब तक के लिए मुझे दीजी इजासत नमस्कार